आप देख रहे हैं TNB.
Google हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन चुका है। हमें कोई भी जानकारी चाहिए होती है तो हम Google में जाकर सर्च करते हैं और Google हमारे सर्च के हिसाब से रिजल्ट भी दिखाता है। ऐसे में एक व्यक्ति ने Google पर सर्च किया कि भारत की सबसे भद्दी भाषा कौन सी है, जिस पर रिजल्ट में कन्नड़ भाषा दिखाया गया, जिसके बाद से गूगल सर्च इंजन द्वारा कन्नड़ भाषा के अपमान को लेकर कर्नाटक की सरकार और लोगों में आक्रोश देखने को मिला है। तो आइए इसके बारे में थोड़ा और विस्तार से बताते हैं आपको। दरअसल सर्च इंजन पर भारत की सबसे भद्दी भाषा ढूंढे जाने पर जवाब कन्नड़ भाषा देखने को मिल रहा है, जिसके बाद कर्नाटक वासियों ने इस पर ऐतराज जताया है और राज्य की सरकार ने सर्च इंजन को कानूनी नोटिस जारी करने की बात कही है। लोगों की नाराजगी को देखते हुए Google के इंजीनियरों ने इसे दुरुस्त करते हुए माफी मांगी है। उन्होंने कहा है कि Google का खोज परिणाम उनकी राय को नहीं दर्शाता है। कर्नाटक के संस्कृति और वन मंत्री अरविंद लिंबावली ने संवाददाताओं से कहा कि सर्च इंजन पर इस तरह के नतीजे दिखाने पर उनके खिलाफ कानूनी नोटिस जारी किया जाएगा। इसके बाद उन्होंने अपनी नाराजगी ट्विटर के जरिए व्यक्त की और Google से माफी मांगने की अपील की। मंत्री ने कहा कि कन्नड़ भाषा का अपना इतिहास है, जो कि ढाई हजार सालों पहले अस्तित्व में आया था। सोशल मीडिया के माध्यम से उन्होंने कहा कि युगों युगों से हम कन्नड़ वासियों के लिए हमारी भाषा हमारा गौरव रही है। कन्नड़ की छवि को गलत दिखाना Google द्वारा कन्नड़ वासियों का अपमान करने की कोशिश है। उन्होंने कहा कि मैं Google से जल्द से जल्द इस विषय पर माफी मांगने की अपील करता हूं। हमारी खूबसूरत भाषा की छवि को धूमिल करने के लिए Google के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जिसके जवाब में Google ने कहा कि खोज के नतीजे हर बार ठीक नहीं होते हैं। कई बार इंटरनेट पर नतीजे सामग्री की व्याख्या के कारण दिखाई देते हैं। माफी मांगते हुए उन्होंने गलतफहमी के लिए हमें क्षमा मांगते हैं। हमारा उद्देश्य किसी भी भावना को ठेस पहुंचाना नहीं है। उन्होंने कहा कि हम जानते हैं कि आदर्श नहीं है, लेकिन जब भी हमें किसी विषय पर अवगत कराया जाता है तो हम तेजी से अपने उस पर काम करते हैं। अपने सर्च इंजन को और बेहतर बनाने के लिए हम एल्गोरिदम पर दिन रात काम कर रहे हैं। इस विषय पर पूर्व मुख्यमंत्री एच डी कुमारस्वामी ने Google की निंदा करते हुए एक के बाद एक कई ट्वीट कर Google से सवाल पूछे कि भाषा के प्रति Google का रवैया गैर जिम्मेदाराना क्यों होता है। वहीं बीजेपी के पीसी मोहन ने भी Google की निंदा करते हुए कन्नड़ भाषा को समृद्ध विरासत, गौरवशाली इतिहास और अनूठी संस्कृति वाला बताया है। हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।